एक से आवाज़ सी आने लग जाती है चट चट की, जैसे हम तिल भूनते हैं, जब हम तिल को भूनते हैं तो उसमें से चट चट की आवाज़ आती है, तो ये चट चट की आवाज़ आना इसमें शुरू हो जाता है, यानी कि फूटना फूलना शुरू हो जाता है।
Thank you, Mama.
How is laddu?
Thank you.
You welcome. How is laddu? Good? Good?
Yeah.
Yummy? Yummy?
Yeah.
Yes. Ram, laddu yummy? Yes? खा लो, खा लो। हाय एवरीवन, नमस्कार, सलाम, राम राम आप सभी को। Welcome back to the Indians family in UK vlog. आशा करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे, जहाँ भी होंगे सुरक्षित होंगे। बहुत ढेर सारा प्यार आप सभी को, हम लोग भी ठीक हैं। और ये है फ्राइडे का ब्लॉग और आज मैं आपसे मिल रही हूँ लंच टाइम पे, यानी कि खाना बना रही हूँ किचन में। तो सुबह मेरा सब काम जल्दी भी हो गया था क्योंकि रात को तो मैं, मेरा डे ऑफ था। एक दिन पहले मैं लाइव आई ही थी थर्सडे को, क्योंकि डे ऑफ था उस दिन मेरा। तो ऐसा तो था नहीं कि मुझे सुबह आके और थोड़ी देर आराम करना हो या सोना हो, और सो भी नहीं सकते हैं क्योंकि हस्बैंड जिस वक्त वीक में वो मॉर्निंग होते हैं उस वीक में मेरा सोना स्किप ही हो जाता है जब रामकृष्ण घर पे होते हैं। तो जिस दिन वो स्कूल जाते हैं उस दिन तो थोड़ा सा मैं सो लेती हूँ। खैर, यहाँ पर सारा काम आज जल्दी हो गया है और मैं खाना बना रही हूँ क्योंकि बच्चों के आने का टाइम है। और आपको पता ही है पिछले एक हफ्ते से इधर उधर सारी मूविंग हो रही है पूरे घर में, तो सारा जो कुछ ऑर्गेनाइज करना पड़ रहा है नए सिरे से। प्रियंका अभी नीचे आ गई है, तो जब तक उसका मन होगा नीचे रहेगी, जब उसको मन होगा ऊपर चली जाएगी, विंटर में के बाद समर में चली जाएगी। तो उसका बेड नहीं लाए थे, तो उसका बेड हमने शिवांश के रूम में कर दिया है क्योंकि वो डे बेड है, खुल जाता है। तो एक बेड वो है और एक बेड सिंगल है, ये दो बेड है और एक सिंगल बेड, वहाँ दो सिंगल बेड हुआ करते थे। तो एक सिंगल बेड मैं अपनी फ्रेंड के रूम में रख दूँगी, जब भी उसका मन होगा, जब आना चाहेगी तब आ जाएगी। फ़िलहाल उसका रूम रेडी है। तो वही सारा हस्बैंड भी आज फ्राइडे था तो जल्दी आ गए हैं, तो वो तो ऊपर ही हैं रूम में, सारा कुछ हटा रहे हैं, बेड खोल रहे हैं। फिर उसके बाद अभी मैं भी जाऊंगी, हेल्प करा दूंगी उनका। तो कहने को सिर्फ थोड़ा सा मूविंग ही होता है here and there, लेकिन पिछले एक हफ्ते से इसी में लगे हुए और मैं ऐसा नहीं है कि मतलब एक सिरे से लगकर एक ही दिन कर लूँ। मुझे जब टाइम मिलता है, क्योंकि जॉब पे भी जाना, घर भी देखना, बच्चों को भी देखना, सारा काम खुद ही होता है ना, तो फिर इन सब चीज़ों में भी जब काम मिलता है, जॉब मतलब टाइम मिलता है, तब मैं ये सारा काम भी निपटा देती हूँ। और कृष्ण का कुछ बिगड़ गया है, ये रोते रोते आए हैं, दोनों लोगों ने कुछ झगड़ा किया है, तो इनकी भी सुननी पड़ती है बीच बीच में, और थोड़ा इनको भी कडल किया। हम्म।
Thank you, Mama.
How is laddu?
Thank you.
You welcome. How is laddu? Good? Good?
Yeah.
Yummy? Yummy?
Yeah.
Yes. Ram, laddu yummy? Yes? खा लो, खा लो, खा लो लड्डू। तो बिल्कुल से आप लोग बिल्कुल से चिंता मत करिएगा, इसकी रेसिपी आपको भी आगे ब्लॉग में दिखेगी, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। मैंने आपको बताया था ना कि मैंने कुछ अच्छा सा बनाया है, आपके साथ शेयर करूंगी नेक्स्ट ब्लॉग में, because वो वीडियो लॉन्ग हो रही थी, इस ब्लॉग अगर मैं ये रेसिपी शेयर कर देती तो काफ़ी लॉन्ग हो जा रही थी, तो इस वजह से मैंने ये इतना क्लिप नहीं शेयर किया था। ट्राई ज़रूर करिएगा, ये लड्डू बहुत अच्छा होता है। मैं अक्सर सर्दियों के टाइम में इस तरह की चीज़ें बनाती हूँ, गोंद के लड्डू बनाती हूँ जो पेवर मतलब गोंद से बनते हैं, वो वाले भी लड्डू मैंने कई बार आपके साथ शेयर किया है जब से आपसे जुड़ी हूँ। आपसे नहीं भी जुड़ी थी तब भी मैं ये सब बनाती थी, क्योंकि ये मेरी दादी बनाती थी और तब मुझे इसका कीमत नहीं पता होता था, क्योंकि तब कभी अच्छा ही नहीं लगता था। और जब दादी के मेरे कनस्टर में ख़त्म होने लगता था <laughs> तब ये मुझे लड्डू अच्छा लगने लगता था। तो इस वजह से इन सारे जो Ingredients होते थे ये सब मुंह को लगते नहीं थे, अच्छे लगते थे, नहीं लगते थे, या फिर कह लीजिए कि जैसे वो होता नहीं कि बच्चे बहुत ही स्मूथ सा खाना पसंद करते हैं, ये सब मेरे बच्चे भी ऐसे ही करते हैं, बट इनको मैं खिलाती रहती हूँ। और आपके सामने ही देख लीजिए रामकृष्ण ने कैसा रिव्यू दिया है, तो बहुत अच्छा लगता है। और एक लड्डू आपके बच्चे आपके परिवार खा लें तो समझ लीजिए कि फिर कुछ और मतलब खाने की ज़रूरत नहीं है। सुबह एक लड्डू खा के दूध पी लीजिए, पानी नहीं पीना है इसको खा के बस। तो चलिए फिर, और आज खाने में यहाँ मैं बना रही हूँ दाल चावल और आलू पालक की बहुत ही सिंपल सी सब्जी है, और यही नॉर्मल सा खाना होता है जो बेसिक तौर पे बनता है मेरे यहाँ। कभी आलू पालक की बन गई, कभी जो है कोई और सब्जी है, तो एक सब्जी बन जाती है और दाल चावल तो ज़रूर ही बनता है। तो ये देखिए आलू पालक में मैंने तेल से तड़का दिया है, हींग है और मेथी है, जीरा है इसमें, और लाल वाली जो खड़ी वाली मिर्च होती है ना सूखी, वो है, बस उसी से तड़का दे दिया है और हल्दी के साथ इसको पकाया है। कोई भी इसमें और मैंने मसाला नहीं यूज़ किया है। और ये सब्ज़ी बहुत अच्छी होती है, मुझे चावल के साथ ही ये सब्ज़ी बहुत अच्छी लगती है। यहाँ मैं रामकृष्ण का खाना निकाल रही हूँ, रामकृष्ण को दाल चावल ही खिलाऊंगी, और तब तक आप आगे लड्डू की रेसिपी इंजॉय करिए और बताइएगा कि कैसी लगी आपको ये रेसिपी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगी। और रामकृष्ण का ही ये खाना मैं ले जा रही हूँ, एक ही बाउल में मैंने निकाला है क्योंकि दोनों को एक साथ खिलाना पड़ता है, तो मैं एक में ही खिला देती हूँ। कब जब सारे लोग बैठते हैं तब उनको अलग-अलग प्लेट में <laughs> देती हूँ।
तो यहाँ है उस दिन की, उस दिन का क्लिप। तो यहाँ मैंने लिया है ये जो फ्लैग शीट होता है, अलसी का जो शीट होता है वो है, इसी का आज लड्डू बनाऊंगी। यही है मेन Ingredients और इसमें कोई आटा वगैरह का यूज़ मैंने नहीं किया है। और ये Pumpkinsheeds है, सब ये दोनों मैंने बराबर ही लिया है, एक कटोरी वो है, एक कटोरी Pumpkinsheeds है। और ये अखरोट है और एक कटोरी यहाँ मैंने ले लिया है, ये फूल Makhana, Makhana लिया है और बादाम है। काजू थोड़ा कम था तो मैंने काजू कम ही लिया, आधी कटोरी के हिसाब से लिया है। और आधी कटोरी गोंद ले लिया है और साथ में एक कटोरी ये जो Desiccated Coconut होता है वो ले लिया है। और बस यही सारा Ingredients. और चलिए इसको बनाते हैं, बताती हूँ कैसे बना बनाया मैंने। तो यहाँ सबसे पहले इसको ऐसे भून लेंगे, जैसे जब तिल जैसे हम भूनते हैं ना, एकदम चटकता है, भूनते भूनते एकदम अच्छी सी खुशबू आने लग जाती है। पर दो से तीन मिनट में ये भुन जाता है और एकदम फूला फूला सा होने लग जाता है और आवाज़ चट-चट की आने लगती है। काफ़ी बिखरता भी है, बट सावधानी से करना है, हाथ नहीं जला लेना है। तो इसको मैंने भून लिया है अच्छे से और दो से तीन मिनट तक भून लिया है। इसको एक बाउल में बड़े वाले निकाल दिए हैं, ये ठंडा हो जाएगा जब तक मेरा और भी जो सारे ड्राई फ्रूट हैं वो मैं जब तक भूनूंगी। फिर यहाँ थोड़ा सा मैंने यहाँ पर हाथ आधा स्पून के करीब घी डाला है। बहुत ही मतलब कम घी में मैंने ये लड्डू बनाया है, बहुत ही फैटलेस है ये। और इन सारी चीज़ों का, अलसी का क्या गुण है ये आप जान ही सकते हैं, गूगल करके देख लीजिए। तो इसमें काफ़ी भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है, फाइबर होता है एंड ओमेगा थ्री होता है और ये कैंसर के रिस्क को भी कम करता है और साथ में जो है मेंटेन करता है आपका वेट लॉस भी। और कोलेस्ट्रॉल की जिसको प्रॉब्लम होती है उन पेशेंट के लिए भी अच्छा होता है। ब्लड प्रेशर की किसको किसी को अगर प्रॉब्लम हो उनके लिए भी अच्छा है। हार्ट से रिलेटेड अगर कोई प्रॉब्लम हो, डायबिटीज़ हो, इस तरह की सब चीज़ों में इम्यून सिस्टम आपका अगर वीक है उसके लिए भी अच्छा होता है ये। तो काफ़ी इसके बेनिफिट हैं, आप इसको गूगल करके सर्च करके और देख सकते हैं। और उसी बेनिफिट के तहत मैं ये लड्डू आज बना रही हूँ। लास्ट ईयर भी मैंने बनाया था, उसमें फ्लैक्स सीड सिर्फ नहीं था, बाकी यही सारी चीज़ें थी थी वो मैंने गोंद के लड्डू बनाए थे। तो इस बार मैंने गोंद के लड्डू कम बनाए हैं। मतलब अभी पहला लड्डू मैंने इस सीज़न का बनाया है, तो बनाया तो आपके साथ ज़रूर शेयर किया। आगे गोंद का भी बनाऊंगी, इसमें भी मैंने गोंद लिया है लेकिन उतने मात्रा में मैंने गोंद नहीं लिया है, हाफ हाफ कटोरे से भी कम है। तो गोंद को मैंने थोड़ा भूनने के लिए इसमें घी डाला है और इसको जैसे फूला फूला सा एकदम Makhana जैसा ये हो जाता है कि हाथ से दबाइए तो एकदम ये टूटना शुरू हो जाए। और आप देख रहे होंगे कि सबसे लास्ट में मैंने Makhana भुना है और उसके भी लास्ट में यहाँ मैंने कोकोनट भुना है फिर, क्योंकि कोकोनट में घी वगैरह की ज़रूरत होती नहीं है उतना। Makhana डालने के बाद जो भी उसमें घी था वो सारा सोख कर लिया था, इसीलिए मैंने जितना भी घी में भुना था गोंद भुनते समय, इसीलिए भुना था कि ताकि मुझे ये एक बार मैं जब Makhana डालूँगी तो सब घी सोख कर लेगा, इसीलिए उतना घी मैंने डाला था जितना घी Makhana सोख कर ले। और सबसे लास्ट में उसे भुना, उसके बाद कोकोनट भी भून लिया। तो ये लड्डू काफ़ी दिन चलता है क्योंकि सारी जो Ingredients हैं इसके सब कुछ भुने हुए हैं, तो ये कहीं से ख़राब नहीं होगा। अगर आप फ्रिज में ना भी रखें तो भी चल जाएगा 10 से 15 दिन, 20 दिन, जब तक खाना चाहें ये अच्छे से 15-20 दिन कहीं नहीं गए बिगड़ेगा उसका कुछ भी। तो ये मैं शुगर में नहीं बना रही हूँ, चीनी में नहीं बनाऊँगी, ये मैं गुड़ में बनाऊँगी। तो ये गुड़ भी मैंने इस तरीके से चाकू से पतले पतले काट लिए हैं। इसको चाशनी बनाऊँगी। चाशनी का मतलब जस जस इतना ही बनाना है कि जैसे गुड़ जो है हमारा घुल जाए, ताकि मैं जब, और ये 2 से 3 मैंने गुड़ छोटे साइज का है तो 2 से 3 गुड़, यानी कि ये भी मैंने एक कटोरी के हिसाब से लिया है, आप देख सकते हैं जितना ये कटोरी में है सब कुछ एक कटोरी के हिसाब से है। तो जैसे आप Ingredients की मात्रा कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने फैमिली के आवश्यकता के हिसाब से। तो कोशिश यही किया करिए कि एक ही अंदाज़ रखिए, एक ही माप रखिए। जैसे मैंने एक जैसी कटोरी का ही यूज़ किया है, एक कटोरी से ही मैंने सारे चीज़ों का नाप लिया है। एक कटोरी एक कप के बराबर है, तो ये नहीं कि कोई छोटी कटोरी है कोई बड़ी कटोरी है, ऐसा नहीं करना चाहिए। उससे रेसिपी का फिर जो माप होता है वो भी गड़बड़ा जाता है। और फिर बाद में अभी आपने ऐसे बनाया तो किसी टाइम पर अच्छा बन गया, फिर उसके बाद आपने कुछ गड़बड़ उसमें किया, कुछ कम या ज़्यादा हो गया, तो फिर अगली चीज़ जो है नहीं उतनी परफेक्ट बनी, ख़राब हो गई। तो इसलिए कोशिश यही रहता है मेरा कि एक ही कटोरी से मैं हमेशा जो है मेजरमेंट करूँ। तो मैंने एक कटोरी का ही नाप लिया है सारे सारे, I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो फिर सबको यहाँ मैंने इस तरीके से दरदरा से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने पीसा है, क्योंकि बच्चे हैं छोटे, कहीं उनके चोक ना लगे। और ये सब इस तरीके से मैंने पीस लिया है अपने इसी इलेक्ट्रॉनिक चॉपर में है ये चॉप। इतना इतना पीसना इसमें काफ़ी है। अगर आपके पास मिक्सी हो आप उसमें भी पीस सकते हैं। बुज़ुर्ग के लिए बना रहे हो थोड़ा महीन पीस दीजिए, लेकिन मेरे यहाँ ऐसा तो कोई बुज़ुर्ग है नहीं, दांत अच्छे खासे सबके अभी चलते हैं। और इतना ये कोई कड़ा लड्डू नहीं बना है, बहुत ही सॉफ्ट बना है कि आपको ने देखा ही कि रामकृष्ण भी बड़े आसानी से खा रहे हैं। और बच्चों को भी ये मैं एक टिफ़िन में दे देती हूँ।
और कोशिश यही करें कि ये लड्डू जब खाएं तो पानी ना पिएं, दूध का, दूध इसके साथ ज़रूरी होता है। एक लड्डू शाम को खा लीजिए, बजाय चॉकलेट देने के बच्चों के, इस तरह की चीज़ें बच्चों को दीजिए जो हेल्दी हो उनके लिए। और मैं मैं तो टिफ़िन में भी देती हूँ, बच्चे ले जाते हैं और बड़े आराम से खा कर आते हैं और घर में भी खाते हैं। मैंने फ्रिज में नहीं रखा, रखा था निकाल दिया, बाहर ही रखा है ये, क्योंकि फ्रिज में थोड़ा सा घी है ना इसमें तो, और वो है गुड़ है, तो इस वजह से बहुत टाइट ना हो जाए, तो इसलिए मैंने बाहर ही रख छोड़ा हो। वैसे अब तो ख़त्म भी हो गया है, आधा ही बचा है। तो सारे चीज़ों को मैंने यहाँ इस तरीके से ही मतलब पीस लिया है दरदरे तरीके से। और कोकोनट को मैंने जो नारियल का बुरादा है यानी कि Desiccated Coconut है वो नहीं पीसा है। तो आप देख सकते हैं कि मैंने Makhana भी इसी में पीस लिया है और गोंद भी इसी में पीस लिया है, और थोड़ा सा ही गोंद मैंने डाला है, ज़्यादा नहीं डाला है। इससे लड्डू में जो क्रंचनेस आती है ना वो बहुत अच्छी लगती है। और गोंद को अच्छे तरीके से जैसे लो आंच पर ही इसको भूने, नहीं तो क्या होगा ऊपर से तो ये फूलेगा लेकिन अंदर से ये क्या होगा कि जब आप खाएंगे तो दांतों के नीचे ये चिपकेगा, यानी कि कच्चा रह जाएगा। तो बहुत ही मतलब सावधानी से गोंद को <laughs> फ्राई करना होता है। तो यहाँ फिर सब कुछ मैंने पीस के रख लिया है, एक साथ मिक्स कर दिया है। और ये गुड़ है जो था इसमें थोड़ा सा पानी मैंने मिलाया है हाफ कटोरी के जितना, और सबको यहाँ पर एक वैसे गाढ़ा सा लिक्विड बना लेंगे। कोई चाशनी नहीं बनानी है किसी तार की। और थोड़ा सा इसमें मैंने फिर घी डाला है कि लड्डू बांधने में भी आसानी हो, टेस्ट भी अच्छा होता है। तो आपने देखा होगा कि एक बार घी मैंने जब सारे ड्राई फ्रूट भुन रही थी तब मैंने हाफ स्पून करीब घी डाला था। उसके बाद फिर मैंने जब गोंद भुना है, फ्राई किया है, तब घी डाला है। और लास्ट में सारे घी मतलब Makhana में सूख गए हैं, Makhana सबसे बाद में डाला है। तो और, और घी आधा चम्मच घी अभी डाला है। तो ये देखिए सारा मिक्सचर मेरा रेडी है। तो इसमें क्या करेंगे, अब ये जो इसका मेन Ingredients है ये जैसे सर्दी में हम लोग सोंठ होता है ना, जो पिसा हुआ अदरक होता है, तो मैंने एक टीस्पून वो डाल दिया है। और दूसरा ये है Jaifer, Jaifer मैंने एक कद्दूकस के यहाँ पे बारीक साइड से इसको कद्दूकस के इसमें मिला दिया है। इससे अगर खांसी जुकाम होता है उसमें भी आपको हेल्प मिलती है। इसीलिए इसको पानी के साथ नहीं खाना है, इसको दूध के साथ खाना है। हर चीज़ इसमें गर्म ही है। तो अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा आप च्यवनप्राश का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे बच्चे आपके अगर च्यवनप्राश ऐसे नहीं खाते हों तो एक आध चम्मच च्यवनप्राश भी मिला दीजिए इसमें। मैंने नहीं मिलाया है, मैंने सोचा कि चलो पहले ऐसे ही बनाकर इनको देती हूँ। इस बार ये खा लिए हैं, अगली बार जब भी बनाऊंगी तो उसमें एक आध चम्मच मैं मिला दूंगी। हालांकि ये लोग तो च्यवनप्राश ऐसे भी चम्मच से खा लेते हैं। उसके बाद जायफल वगैरह सबको मैंने सब एक साथ मिला दिया और ये सब मिक्सचर एक बार में ऐसे अच्छे से मिला देना है ताकि एक जान हो जाए। ये नहीं कि एक कहीं पे मिले कहीं ना मिले, तो सीधे इसको ऐसे चाशनी में नहीं डाल देना है, यानी गुड़ में नहीं डालना है। सबसे पहले सबको एक तार कर लेना है। और लास्ट में मैंने यहाँ Kishmish मिलाया है। Kishmish भी मैंने यूज़ किया था और फ्राई भी किया था, हल्का सा रोस्ट कर लिया था। फ्राई मतलब इतना नहीं किया था, रोस्ट ही किया था इसको, क्योंकि ताकि मैं इसको ज़्यादा दिन स्टोर कर सकूं या फिर ये ख़राब ना हो, बिना मैं फ्रिज में रखे भी इसको खाया जा सके। तो फ्रिज में नहीं रखा है मैंने, ऐसे लड्डू बाहर ही डब्बे में रख दिया है। तो ये देखिए हमारी गाढ़ी सी चाशनी इसकी रेडी हो गई है, सारा गुड़ हमारा घुल गया है। अब धीरे धीरे इसमें एक एक स्पून करके मैं मिलाती जाऊंगी और गैस का फ्लेम मैंने ऑफ कर दिया है, लेकिन अभी बहुत गर्म है तो इसलिए आपको खौलता हुआ ही दिख रहा होगा। बस ये मिलाते जाएंगे। अगर अगर आप बाहर, जैसे अब आप लोग या कुछ लोग इंडिया में रहते हैं तो वहाँ तो अभी इतनी ठंड नहीं शुरू हुई होगी, कि हम लोगों के यहाँ तो ठंडा होता है। तो मैं क्या करती हूँ, जब भी कोई भी लड्डू बनाती हूँ मैं उसी कढ़ाई में ही रखती हूँ, मैं कभी कढ़ाई से बाहर नहीं निकालती कि अगर मान लो बीच में हमें गर्म करने की भी ज़रूरत हो तो थोड़ा सा हम गर्म कर दें तो बस जो उसका गुड़ होता है वो पिघल जाता है, तो फिर फिर से लड्डू बांध लेंगे। बस इतना है कि अगर लड्डू आपका अच्छे से बंध रहा है तो अब इसमें कुछ भी मिलाने की ज़रूरत नहीं है, आप बस लड्डू बांधते जाइए। अगर मान लीजिए लड्डू नहीं बन रहा है तो आप इसमें थोड़ा सा घी मिला सकते हैं, लेकिन मेरा लड्डू बनने लग गया था, अभी आप देखेंगे ही। तो आगे थोड़ा कर लिया है क्योंकि हैंड को स्ट्रेच करना पड़ रहा था, थोड़ा खिंचाव पड़ रहा था मेरे हाथ पर और बाजू मेरा दर्द होने लगा सब कुछ चलाते चलाते। तो मैंने इसको थोड़ा आगे वाले गैस उस पर चूल्हे पे कर लिया है ताकि थोड़ा सा इजी हो जाए, क्योंकि अब हैवी होने लगा ना ये चाशनी में पड़ने के बाद। तो बस अब इसको फटाफट, इतना इतना ये ठंडा है कि मैं इसका लड्डू बांध सकती हूँ। बहुत ज़्यादा गरम गरम भी ना छुएं क्योंकि गुड़ बहुत ज़्यादा ही गर्म होता है। तो बस अब जल्दी जल्दी इसका लड्डू बांध के और फिर आपको मैं इसको तोड़ के दिखाऊंगी। लेकिन एक मेरे कहने से इसे ट्राई ज़रूर करिएगा घर में, और जिनको लड्डू नहीं भी अच्छा लगता होगा ये, उनको अच्छा लगने लगेगा अगर आप इस तरीके से बनाएंगे। ये मेरे प्योर शुद्ध लड्डू मेरी दादी के हाथ के हैं और जब भी ये लड्डू बनाती हूँ मुझे उनकी याद आती है। और वो गोंद के लड्डू भी आटा वाले जो बनाती थी, तो वो भी किसी दिन मैं आपके साथ शेयर करूँगी जब भी बनाऊँगी तब।
और एक टाइम होता था कि जब ये सब चीज़ें नहीं अच्छी लगती थी, लेकिन उस समय हमें इसके महत्व नहीं पता होते थे। वो बड़ी थी, उनको पता होता था कि इन सब चीज़ों का महत्व कितना है, लेकिन हमें क्या पता होता, हमें जो टेस्ट अच्छा लगता था, जो ज़बान को अच्छा लगता था खाने में, बस हम उसी को समझते थे कि वही अच्छा है। जो अच्छा नहीं लगता था, जो लगता था कि ये बहुत हार्श है, उस तरह की चीज़ें नहीं अच्छी लगती थी। बच्चों को कभी नहीं अच्छी लगती हैं, लेकिन एक जब आपके एक एज हो जाते हैं, एक टाइम आ जाता है तो आप उन चीज़ों को समझने लग जाते हो, उसके गुण समझने लग जाते हो, तब आप कोशिश करते हो कि अच्छा चलो भाई अब हम अपने बच्चों के लिए वही चीज़ ट्राई करेंगे। तो बस मैं भी वही करती हूँ अपनी फैमिली के लिए, मैं भी वही सब ट्राई करती हूँ जो मैंने उनसे सीखा है। और ये देखिए सब कितना मेरे हाथ में घी आ गया है, जबकि मैंने घी का यूज़ बहुत ही कम किया है, इसमें आपने देखा ही होगा। और इसको बनाते बनाते हाथ भी लाल लाल से हो गए, क्योंकि इतना तो गर्म है ही कि हाथ हल्का फुल्का तो जलता ही है। और इसे गर्म ही बनाने में ज़्यादा ये अच्छा होता है, गर्म ही अच्छे से बन जाता है। बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो फिर से इसे गर्म करने में प्रॉब्लम होगी, लड्डू बांधने में भी प्रॉब्लम होगी, तब आप फिर आपको वही घी का इस्तेमाल करना पड़ेगा गरम गरम डाल के। तो ये देखिए सारे लड्डू हमारे बन गए हैं और ये हल्का सा ठंडा हो गया है। अब मैं आपको इसको तोड़ के दिखाती हूँ। अंदर देख लीजिए कितना अच्छा इसका टेक्सचर है, जालीदार ये अंदर से दिख रहा है, टेस्टी बहुत है। और आपको मैं बहुत ही जूम करके दिखा रही हूँ और कहीं से कुछ भी नहीं दिख रहा है कि यहाँ पे फ्लैक्स शीट है या यहाँ पे Pumpkinsheeds है, कुछ भी मुंह को लगेगा, बच्चे नहीं खाएंगे। बहुत ही सॉफ्ट सा लड्डू ये बन के तैयार हुआ है और सब बहुत इंजॉय कर रहे हैं इस <laughs> लड्डू को, घर में सभी खा रहे हैं। और जल्दी ही मैं दूसरे लड्डू की भी रेसिपी आपके साथ शेयर करूंगी। मैंने लास्ट टाइम भी बनाया था, आपके साथ शेयर किया था और इस बार भी बनाऊंगी। तो this is very healthy and perfect laddu. तो ये काम हुआ। उसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि जो मैंने बताया था कि अब शॉपिंग लिस्ट मेरा बना के मैं रखती जाऊँगी, तो ये मैं इस तरीके से लिस्ट में सारे चीज़ें जो ख़त्म होते हैं वो ऐसे डाल देती हूँ। अब आप कहेंगे कि मुझे क्या इंग्लिश में लिखना नहीं आता? बाबा इंग्लिश में भी लिखना आता है, लेकिन क्या करूँ, आदत से मजबूर हूँ। आप तो जानते ही आजकल डिजिटल ज़माने का टाइम है, हर एक चीज़ हम शॉपिंग भी मोबाइल पे कर लेते हैं, शॉपिंग भी इंटरनेट से करते हैं, ऑनलाइन कर लेते हैं। इंग्लिश मतलब कुछ लिखने पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं होती है, मोबाइल पर हम लिखते हैं, कोई भी चीज़ होता है नोट्स बना लेते हैं, तो मोबाइल पर भी हम अंग्रेज़ी ही लिखते हैं। तो मैं क्या करती हूँ कि जब भी मैं लिखती हूँ तब हिंदी में ही कोशिश करती हूँ, ताकि मैं हमेशा हिंदी में लिखती रहूँ, बोलती रहूँ और कभी मुझसे ये आदत छूटने ना पाए। तो जब भी मैं अपना शॉपिंग लिस्ट बनाऊंगी, चाहे वो वीकली हो, चाहे वो मंथली हो, चाहे वो ईयरली हो, जब भी जैसा होगा मैं हिंदी में ही लिखती हूँ। और इसी के साथ इस ब्लॉग का करती हूँ मैं एंड। आशा करती हूँ आपको ये ब्लॉग पसंद आएगा और जब जो भी पसंद आया हो इसमें प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। आपके लाइक से, आपके कमेंट से बहुत ही मोटिवेशन मिलता है। मैं आपसे मिलती हूँ फिर एक नए ब्लॉग में। अपना बहुत ख्याल रखिए, जहाँ भी रहिए सुरक्षित रहिए। बहुत ढेर सारा प्यार आप सभी को। बाय बाय, जय सिया राम सभी को, नमस्कार।